नमस्कार, मैं हूं प्रशांत भारद्वाज और आप देख रहे हैं NewsroomPost. उत्तर प्रदेश के सात खिलाड़ी शनिवार को अधिकारी बन गए। इनमें से चार खिलाड़ियों को DSP का नियुक्ति पत्र सौंपा गया है। खिलाड़ियों पर योगी सरकार ने जमकर धनवर्षा भी की है। एक सौ नवासी खिलाड़ियों को बासठ करोड़ रुपए दिए गए हैं और इनमें कई खिलाड़ियों को पचहत्तर लाख, किसी को डेढ़ करोड़ और किसी को तीन करोड़ रुपए तक की राशि भी मिली है। सबसे ज्यादा इनाम राशि साढ़े चार करोड़ रुपए मेरठ की parul chaudhary को दी गई है। पारुल को UP में DSP भी बनाया गया है। शनिवार को उन्हें लखनऊ के इंदिरा भवन में आयोजित कार्यक्रम में cmyogiadityanath के हाथों साढ़े चार करोड़ रुपए के चेक के साथ उनका नियुक्ति पत्र भी दिया गया। parul chaudhary ने एशियाई खेल में पाँच सौ मीटर की दौड़ में गोल्ड और तीन हज़ार मीटर स्टीपल चेज में सिल्वर मेडल जीता था। इस मौके पर सीएम योगी ने पारुल और UP के सम्मानित किए गए अन्य खिलाड़ियों की जमकर तारीफ भी की। उन्होंने कहा कि जब चीन में आयोजित एशियन गेम्स में पारुल के प्रदर्शन को देखकर हर कोई हैरान रह गया था। parul chaudhary ने पाँच हज़ार मीटर की दौड़ जीती थी। अंतिम लैप में वो जापान की रिरिका हिरोनाका से पीछे चल रही थी, लेकिन आखिरी चालीस मीटर में उन्हें पछाड़कर पंद्रह मिनट चौदह दशमलव पचहत्तर सेकंड के समय के साथ वो स्वर्ण पदक जीतने वाली UP की खिलाड़ी रही हैं। एशियाई खेलों में पारुल का ये दूसरा मेडल था। इससे पहले उन्होंने महिला तीन हज़ार मीटर की स्टीपल चेज में भी सिल्वर मेडल जीता था। पारुल इस प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला भी हैं। गोल्डन गर्ल और उड़न परी के नाम से मशहूर पारुल का जीवन भी संघर्षों से भरा रहा है। मेरठ के एक बड़े ही साधारण से किसान परिवार की पारुल ने गांव में ही अपनी बड़ी बहन प्रीति के साथ खेलना शुरू किया था। उनके पिता कृष्णपाल सिंह के कहने पर स्कूल की दौड़ प्रतियोगिता में भाग लेकर के उन्होंने खेल के अपने सफर की वहां से शुरुआत की। वो लंबे समय तक गांव की टूटी फूटी सड़कों पर अभ्यास करती रहीं। फिर बाद में कोच गौरव त्यागी के कहने पर पारुल ने स्टेडियम में प्रैक्टिस करना शुरू किया। बताते हैं कि प्रैक्टिस के लिए पारुल अपने पिता के साथ सुबह पाँच बजे मुख्य मार्ग तक पहुंचती थी और फिर वहां से वो टेम्पो या किसी दूसरे वाहन के जरिए स्टेडियम तक जाती थी। एशियाई खेल में पारुल ने पाँच हज़ार मीटर दौड़ के लिए एक अलग रणनीति बनाई थी। शुरू में वो पांचवें और छठवें स्थान पर रहीं। चार हज़ार मीटर तक की दौड़ पूरी होने तक वो पांचवें नंबर पर बनी हुई थी। इसके बाद उन्होंने अपनी स्पीड को बढ़ाना शुरू किया और पांचवें से तीसरे नंबर पर पहुंच गईं। अंतिम दौड़ के पंद्रह सेकंड में वो दूसरे स्थान पर थीं। पारुल ने आखिर के नौ सेकंड में अपनी गति को पूरी ताकत देते हुए स्वर्ण पदक अपने नाम कर लिया। तो इस वीडियो में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। UP के मेरठ की parul chaudhary से जुड़ी इस जानकारी पर आपका क्या रिएक्शन है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। नमस्कार।